गुड मार्निंग नमस्कार सुब प्रभात मैं हूं त्री बुनियादव स्वागत करता हूं आपका बांबे आट आफिसियल के यूटूब चैनल पर आज हम लोग पढ़ेंगे mcq के माध्यम से पाड़ी चित्रकला आए श्टार्ट करते हैं चित्रकार मानको द्वारा चित्रित ग्रंत है तो यह ग्रंत है गीत गोबिंद नारी अंकन का संदर चित्रण किस शैली में है तो सही बिकल्प है बिकल्प है पहाड़ी चित्रण अंडाकार रूप में ब्यक्त छित्रण किस सैली में हुआ है ये पारी सैली में कांगणा सैली में कितने प्रकार की नाईकाएं होती है तो सही बिकल्प है तीन प्रकार की नाईकाएं होती है कौन-कौन सी नाईकाएं होती है स्वकिया दूसरी होती है परकिया और तीसरी होती है शामाने नेक्स्ट पहाड़ी शित्रों का निर्मान कब से प्रारंब हुआ? तो 28 सतापदी से प्रारंब हुआ है पहाड़ी शित्रों का निर्मान नेक्स्ट पहाड़ी पेंटिंगें किस समय बिक्सित थी? तो पहाड़ी पेंटिंगें जो है प्रारंबिक 18 से बिलंबित 19 सतापदी के मद जो है बिक्सित थी पहाड़ी शित्र कला मुखेतिया किस शेत्र की है? तो ये पंजाब की पहाड़ीयों की है नेक्स्ट प्रकृत्र चित्रन को किस सैली के चित्रों में महत्व मिला है? जाई बिकल्प है पहाड़ी चित्रों के अंतरगर्द नेक्स्ट पहाड़ी चित्रों में किस रंगों का प्रेयोग किया गया है? तो ये गहरे रंगों का प्रेयोग किया गया है नेक्स्ट मौला राम कौन थे? तो मौला राम पहाड़ी चित्रकार थे नेक्स्ट मौला राम कौन थे? तो ये एक चित्रकार थे सबसे अधित कृषड लीला के चित्र किस सैली में बने? तो पहारी के अंतर गद बने है कांगरा सैली गुलेरी सैली के लगबग कितने चित्र प्राप्त हैं जो रामायड पराधारित है तो सही आप्सन है 14 सिकरे के साथ महिला किस सैली का चित्र है तो यह गुलेर सैली का चित्र है नेक्स्ट निम्न में से कौन सा राजस्थानी चित्रकला का केंद्र नहीं है तो यह चावंड यह राजस्थानी चित्रकला का केंद्र नहीं है नेक्स्ट 29 किस सैली का चितरकार था तो ये गुलेर सैली का चितरकार था माराजा संसार चंद ने निम्न में से किस सैली को संद चंड दिया तो सही भी कल्ब है पहाडी सैली को माराजा संसार चंद इस सैली की चितरकाला के महान संद रच्छक थे तो वो था कांगड़ा सैली कांगड़ा चितर सैली किस राजा के समय विक्सित हुई तो राजा संसार चंद के समय विक्सित हुई कांगणा चित्रकला की उन्नथी इनके समय हुई तो राजा संसार चंद के समय हुई थी कांगणा सहली का अभिकास किस के साशनकाल में हुआ? संसार चंद के साशनकाल में हुआ संसार चंद के चित्र किस सैली में बने तो इनके चित्र पहारी सैली के अंतरगत बने हैं महाराजा संसार चंद वारा किस सैली को संरचन मिला कांगडा किस चित्र कला की सैली है महाराजा संसार चंद वारा किस सैली के प्रमुक पोसक उन नायक रहे वह सैली कौन सी है तो वह सैली है कांगडा सैली कांगडा चित्र कला का दूसरा नाम है तो कांगडा चित्र कला का जो दूसरा नाम है वह पहारी चित्र कला पहारी चित्र कला कोई कांगडा सैली भी कहते हैं कांगडा चित्र कला पर किस सैली का प्रभाव पड़ा तो मुगल सैली का प्रभाव पड़ा कांगडा चित्र कला के संवरचक संसार चंद के कला प्रेम की चर्चा एक अंग्रेज यात्री ने सुन्दर सब्दों में की जिसका नाम है मूर क्राफ्ट मूर क्राफ्ट ने की नेक्स्ट कांगडा सैली के चित्रकारों का प्रिय बिषय क्या था तो इनका प्रिय बिषय था राधा क्रिश्ण कांगडा सैली के चित्रों में मुख्य चित्रण है तो कांगडा सैली में मुख्य जो चित्रण है वो है क्रिश्ण राधा के प्रेम का नेक्स्ट कांगडा सैली का उतकर्ष काल है तो इसका उतकर्ष काल है 1786 से 1805 इस्वी नेक्स्ट कांगडा सैली का प्रमुख्य चित्रकार कौन था तो ये था कुशनलाल नेक्स्ट कांगडा सैली के चित्रों के भीषय है तो इनके जो भीषय है वो रागमाला भी है क्रिश्ण लिला भी है नायक नाइका भी है अर्थात उपरोक्त सही ये भी कल्प सही है कांगडा चित्रकला का भीषय है तो इसका भीषय जो है पंच तंत्र नहीं है नेक्स्ट पाडी स्कूल कांगडा स्कूल एवन राजपूत स्कूल आदी का समबंध किस से है तो इनका समबंध चित्रकारी से है नेक्स्ट नीचे चित्रों की कुछ विशेस्ताइं दी जा रही हैं इनमें कुछ कांगडा की हैं इनके नीचे दिये कूटों में से केवल कांगडा की विशेस्ता वाले कूट को चुनिए जो कांगडा की विशेस्ताइं हैं उनहीं को चुनना है तो इन में से सही बिकल्प है बिकल्प सी अर्थात संब्रिद रंग योजना है कंगड़ा की बीशेश्था मृद्वे उन अबोध चेहरे भी हैं सुवस्पष्ट मोटे उन अलंकरित रूप भी हैं तथा घुमाओदार जो है रेखाएं भी हैं नेक्स्ट बसाउली सेली बसाउली के चित्र किस संक्राले में सुरक्षित हैं तो पंजाब संक्राले में सुरक्षित हैं नेक्स्ट बसाउली छेत्र आज किस राज के अंतरगत आता है तो ये जम्मु कस्मीर के अंतरगत आता है बसवली सहली में चित्रित गीत गोविंद के कलाकार कौन है तो गीत गोविंद के जो है कलाकार दिये गए विकल्पों में से कोई भी नहीं है क्योंकि गीत गोविंद के जो मुख्यता कलाकार है वो मानकू है गित गोविंद के चित्र किस सैली में बने हैं गित गोविंद के जो चित्र हैं वो बसवली सैली में बने हुए हैं लोग कला पर कौन सी सैली आधारी थे पाड़ी चित्र कला में रसमंजरी का अंकन किस सैली में हुआ तो सही बिकल्प है बसवली सैली में हुआ था नेक्स्ट कमपनी स्कूल अर्थात पतना कलम सैली पतना कला सैली का विकास किन दो कला सैली के सम्मिसरन से हुआ तो सही बिकल्प है योरोपी यों भारती सैली के मिसरन से हुआ नेक्स्ट पतना सैली चित्रों का दूसरा नाम क्या है तो पतना सैली चित्रों का जो दूसरा नाम है वो एक कमपनी सैली नेक्स्ट कमपनी सैली के भारती केंद्रों में प्रशिद्ध है यह पतना उत्तर भारत में कमपनी सैली का प्रमुख केंद्र था तो उत्तर भारत में कमपनी सैली का जो प्रमुख केंद्र था वो था पतना पटना सैली के चित्रकारों को सरोप्रथम किसका सनरच्छन प्राप्त हुआ सही विकल्प है अंग्रेज अधिकारियों का सनरच्छन प्राप्त हुआ नेक्स्ट अंग्रेजी सासन के कारण जिस नवीन सैली चित्र का जन्म हुआ वह थी तो थी कमपनी सैली कमपनी सैली का प्रारंबिक केंद्र कहा था तो इसका जो प्रारंबिक केंद्र है वो पटना में था कमपनी सैली के प्रसिद कलाकार कौन थे तो कमपनी सैली के जो प्रसिद कलाकार थे वो इस्वरी प्रशाद थे लाल चंद किस सहली के चितरकार थे मुगल चितरकला के पतन के पश्षाद जो सहली बिभीन केंद्रों में अस्थापित हुई वह क्या कहलाती है तो वह कम्पनी सहली कहलाती है अर्धात बटना सहली नेक्स्ट आज के लिए इतना है यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें